Sara Ali Khan अपनी फिल्मों और निजी जिंदगी को लेकर खूब चर्चा में रहती हैं। वह अक्सर सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरें साझा करती रहती हैं, जिनकी फैंस जमकर तारीफ करते नजर आते हैं। अब हाल ही में Sara Ali khan का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में जिसमें सारा कहती नजर आ रही हैं कि उन्हें oxford university से Reject कर दिया गया था। अब इस क्लिप पर लोगों के जमकर रिएक्शन सामने आ रहे हैं। Sara Ali khan का जो वीडियो सामने आया है, उसमें उन्होंने oxford university को लेकर अपना रिएक्शन दिया है। उन्होंने कहा था, मुझे oxford university से Reject कर दिया गया, जो इंग्लैंड में है, जो मेरा सपना था और मैं इसमें प्रवेश नहीं कर पाई और मुझे लगा कि दुनिया इसे खत्म करने जा रही है। उस दिन मुझे नहीं पता था कि मुझे क्या करना चाहिए। मैंने पागलों की तरह रोते हुए अपनी माँ को फोन किया और कहा, माँ मुझे ऑक्सफोर्ड से Reject कर दिया गया और मुझे नहीं पता कि मुझे क्या करना है। Sara Ali ने आगे कहा, इसके बाद कॉमन ऐप्स आ गए और मैं कोलंबिया में आ गई। इसके बाद तीन साल मैंने न्यूयॉर्क में बिताए, वो तीन साल मेरी जिंदगी के बेहतरीन साल थे। आगे सारा ने कहा, वो ऑक्सफोर्ड तो नहीं गई, लेकिन वो कोलंबिया में ज्यादा खुश थी। सारा के इस वीडियो पर लोग उनको जमकर ट्रोल कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर एक यूजर ने कहा, वहाँ नेपोटिज्म नहीं चलता मिमसा। एक अन्य यूजर ने लिखा, वो ऑक्सफोर्ड से कैसे Reject हो सकती हैं, उसके दादा वहीं से हैं, मैं हैरान हूँ। इन कमेंट्स के अलावा भी सोशल मीडिया पर लोग उनको जमकर ट्रोल करने पर तुले हुए हैं। वर्क फ्रंट की बात करें तो Sara Ali khan ने रोमांटिक ड्रामा फिल्म केदारनाथ से अपने करियर की शुरुआत की थी। इस फिल्म में उनके साथ सुशांत सिंह नजर आए थे। हाल ही में उनकी film Gaslight Disney plus Hotstar पर रिलीज हुई है। इस फिल्म में उनके साथ चित्रांगदा भी नजर आई थी।